सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने घरों पर नए नए प्लांट्स लाकर लगा रहे होंगे। तो दोस्तों, ये है सरसों खली। सरसों खली का इस्तेमाल ज़्यादातर हम ठंडियों के समय करते हैं क्योंकि यह खाद थोड़ी सी गर्म होती है, इसीलिए इसका इस्तेमाल हम ठंडियों में करते हैं। लेकिन बहुत सारी क्वेरी, बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे मन में रहते हैं कि क्या ये खाद हम गर्मियों में यूज़ कर सकते हैं अपने प्लांट्स में? तो जी हाँ, हम गर्मियों में भी सरसों खली का इस्तेमाल अपने प्लांट्स में कर सकते हैं। बस थोड़े सी कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो चलिए बनाते हैं सरसों खली की लिक्विड फर्टिलाइज़र। सबसे पहले मैंने ले लिया है ये हाफ़ के जी सरसों खली और मैंने लिया है ये सुराही। सुराही थोड़ा सा ठंडी होती है, इसीलिए ठंडी चीज़ों में अगर हम सरसों खली की लिक्विड फर्टिलाइज़र की खाद हम बनाते हैं तो हमारे पौधों को बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। तो मैंने सुराही में ले लिया है दो लीटर पानी भरा हुआ है और उसमें मैंने ये हाफ़ के जी सरसों खली की खाद डाल दी है। इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए, सुराही को हिला लीजिए, काफ़ी अच्छे से खाद जब मिक्स हो जाए तब आप इसे गर्मियों में तीन दिन के लिए ढककर रख सकते हैं। किसी भी ठंडी जगह जहाँ पर धूप ना आती हो वहाँ पर आप इसे तीन दिन के लिए ढककर रख दीजिए। गर्मियों में तीन दिन ही काफ़ी होता है। ये रहा हमारे तीन दिन बाद का वीडियो। तीन दिन बाद ये फर्टिलाइज़र हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसमें बहुत ही ज़्यादा बदबू होती है, इसलिए थोड़ी मक्खियाँ भी आ गई हैं। तो ये देखिए हमारा फर्टिलाइज़र बनकर तैयार है। हम किसी भी डंडे से इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और अब हम तैयार करेंगे पानी। ये हाफ़ के जी सरसों खली है, तो हम इसके लिए 20 से 25 लीटर पानी लेंगे, क्योंकि गर्मियों में आप कम ही खाद दीजिए वो अच्छा है पौधों के लिए। तो मैंने कम से कम 25 से 30 लीटर पानी ले लिया है हाफ़ के जी सरसों खली के लिए, और वो मैंने इसमें बाकायदे अच्छे से मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद आपका प्लांट जिस हिसाब से हो, आपने बड़ा पौधा लगाया है तो आप एक फुल मग दे दीजिए सरसों खली लिक्विड फर्टिलाइज़र। अगर आपने छोटा गमला लगाया है, छोटा पॉट है, तो आप आधा मग ही दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा खाद नुकसान करती है। और कोशिश करिए कि गर्मियों में आप लिक्विड फर्टिलाइज़र ही अपने पौधों को दें। तो जल्दी जल्दी जाइए, आप भी इस बढ़िया से फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करिए अपने पौधों में बेधड़क होकर, और उसके बाद आप खुद ही देखेंगे रिज़ल्ट, बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट मिलता है सरसों खली का इस्तेमाल करने से। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.